नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने कल बताया था कि अगर nifty 11412 के ऊपर सस्टेन हुआ तो nifty स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और ऊपर की ओर जाएगा। तो वैसे ही हुआ, ग्यारह चार सौ पैंतीस, ग्यारह चार सौ सैंतीस लगाया, पर उसी वक्त आप जैसे देखेंगे चार्ट पर कि दोपहर के बारह, साढ़े बारह बजे के बीच एक ऐसा news आनी शुरू हो गई थी। वैसे ग्यारह बजे, ग्यारह, साढ़े ग्यारह के पास news आनी शुरू हो गई थी कि इंडो चाइना के बीच फिर से बॉर्डर पर टेंशन हो रही है। तो उसी के वजह से nifty में फिर फ्री फॉल आ गया, जो nifty को नीचे ग्यारह दो सौ पचानवे तक ले गया। तो अब सारा व्यू ही चेंज हो चुका है इस news की वजह से। तो इस news की वजह से अब ट्रेंड सारे चेंज हो गए। तो अब जैसे कि मैंने कल भी बताया था कि नीचे के जो टारगेट खुल जाएंगे अगर ग्यारह दो सौ पैंसठ nifty ने तोड़ा, तो किस तरह से कल nifty की चाल रहेगी ये हम आपको आगे बताएंगे। तो उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर हो सके तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने UPSTOX की जो लिंक दिया है उसके थ्रू अपना, अ, अकाउंट खोलिए। UPSTOX के जो ट्रेड है काफ़ी सस्ती पड़ती है दूसरी ब्रोकरेज कंपनियों के मुकाबले में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जो आज stock लेकर आए हैं वो है टाटा स्टील। क्यों लेकर आए हैं कि अगर इंडो चाइना के बीच टेंशन और बढ़ती है तो सबसे ज़्यादा स्टील सेक्टर गिरेगा और सेकंड जो गिरेगा वो है bank nifty और, अ, nifty bank के स्टॉक्स। तो सबसे पहले हम स्टील सेक्टर में टाटा स्टील लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, हम ये भी बता दें कि कल हमने जो टीसीएस दे-, दिया था वो आज, अ, market का हीरो स्टॉक्स रहा है और सत्तर से अस्सी पॉइंट उसमें मिले हैं। तो आज टाटा स्टील जैसे आप देखें हैं तो स-, अ, ये स्क्रीन पर ही नज़र आ रहा है आपको कि इसमें फ्री फॉल हुआ है और फ्री फॉल चार सौ तीन तक हो गया है। इसने एक इम्पोर्टेंट, अ, लेवल है चार सौ तेरह जो इसने इस, इसने आज तोड़ा। तो इसी की वजह से ब्रेकआउट आया इसका नीचे की तरफ से, जो हम आपके लिए इसी की वजह से चुन के लेकर आए हैं कि इसने चार सौ तेरह को तोड़ा है। तो अब नीचे के इसके लेवल खुल गए हैं तीन सौ नब्बे और तीन सौ छिहत्तर। तीन सौ छिहत्तर पर अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए क्योंकि तीन सौ छिहत्तर पर फिर से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। उसके बाद bank nifty, bank nifty में फ्री फॉल हुआ और मैंने जैसे कल कहा था कि बाईस छः सौ सत्तर तक ज़्यादा से ज़्यादा गिरेगी market. तो bank nifty ग्यारह बाईस छः सौ सत्तर तक की गई और वहाँ पे जाकर रुक गई है। तो अगर कल bank, bank nifty ने बाईस छः सौ सत्तर तोड़ा तो नीचे के लेवल जो खुलते हैं वो हैं बाईस चार सौ, इक्कीस नौ सौ तिरपन, इक्कीस चार सौ चालीस और इक्कीस चार सौ चौदह। इक्कीस चार सौ चौदह वो लेवल है जहां मई, जून, जुलाई, अगस्त में तकरीबन बार बार इसने यहीं से सपोर्ट ली है। तो इस बात का ध्यान रखिए, इक्कीस एक सौ चौदह के पास आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। और अगर bank मान लीजिए जो हम सभी चाहते हैं कि इंडो चाइना के रिलेशन सुधर जाएं, तो अगर तो फिर अगर bank nifty ऊपर की ओर होती है तो अगर बाईस नौ सौ पचास को क्रॉस करे तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि नीचे ऊपर जो टारगेट रहेंगे वो हमारा रहेगा चौबीस एक सौ इक्यावन। अगर तेईस तेईस तीन सौ नब्बे के ऊपर market जाती है तो nifty को आप बाय कर सकते हैं चौबीस एक सौ इक्यावन। और अगर देखिए ये सब कुछ news पे डिपेंड है और news किस तरह से चलती है ये देखना पड़ेगा, और हमारे रिलेशन चाइना के साथ कैसे रहते हैं ये सारा market का कल का जो ट्रेंड है उसी पे डिपेंड है। तो उसके बाद आगे हम जो दूसरा stock भी लेकर आए वो भी स्टील सेक्टर से है, हिंडालको। हिंडालको ने भी एक सौ तिरासी को के टारगेट को तोड़ा है, 183 को, और नीचे 180 पर ये क्लोज हुआ है। तो आप देखेंगे कि नीचे जो इसका जो लेवल खुल गए हैं वो 177, 170, 171, 174 में तीन तीन रुपीज़ के साथ इसके नीचे नीचे लेवल है 177, 174, 171 और सबसे स्ट्रॉन्ग जो लेवल है 159। अगर हिंडालको 159 पर आता है तो आप फिर से 159 के पास हिंडालको को खरीद भी सकते हैं। तो आगे put call ratio 1.23, अब पर put call ratio का इस news में कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। तो इस वैसे तो put call ratio यही दिखा रही है कि nifty को ऊपर जाना चाहिए, पर सारा कुछ जैसे मैंने कहा news पे डिपेंड है। तो उसके बाद वर्ल्ड market देखिए, वो भी प्रेशर में आ चुकी है। हैंग सेंग, निकई, एशिया सारा कमज़ोर हो गया है। फुर्सी तकरीबन फ्लैट है, डाउ ज़रूर 80 पॉइंट प्लस है, पर सिंगापुर nifty वो भी ग्यारह तीन सौ दो माइनस सेवेंटी एट पॉइंट है नीचे तीन बजकर पैंतीस मिनट पर। तो option चेन में आते हैं, तो option चेन में आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा put राइटिंग ग्यारह हज़ार पर खिसक चुकी है, जो कि पहले ग्यारह तीन सौ थी, अब ज़्यादा ग्यारह तीन ग्यारह हज़ार पर चली गई है। और ग्यारह तीन सौ पर कितना put राइटर ऐड हुआ है, सिर्फ एक लाख बानवे हज़ार पचहत्तर। और call साइड में आप देखेंगे कि जो call राइटर ऐड हुआ है वो है तीन लाख पचास हज़ार। इसी की वजह से मैंने आपको बताया कि देखिए तीन लाख पचास हज़ार एक लाख बावन हज़ार से भी काफ़ी ज़्यादा है, लगभग दुगना। तो ये क्लियर है कि ग्यारह तीन सौ की जो सपोर्ट है वो अब वीक पड़ चुकी है, अब इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं रही और कल market ग्यारह तीन सौ को तोड़ सकती है अगर हम option चेन के हिसाब से देखें। तो सबसे ज़्यादा जो call राइटर हैं वो ग्यारह पाँच सौ और ग्यारह चार सौ पर हैं, पर ग्यारह तीन सौ पर क्योंकि ज़्यादा call राइटर ऐड हुआ है तो ग्यारह तीन सौ के नीचे market के जाने की संभावना पूरी पूरी है। और अगर कल ये देखिए चार्ट पे आते हैं, अगर कल ग्यारह दो सौ पैंसठ इस लेवल को market तोड़ती है तो नीचे के लेवल खुल जाएंगे और नीचे के टारगेट क्या रहेंगे आपके, ग्यारह दो सौ अठारह, ग्यारह एक सौ चालीस, ग्यारह जीरो अस्सी और ग्यारह जीरो तीस, ये आपके टारगेट रहेंगे। ग्यारह जीरो तीस के पास आकर, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि ग्यारह हज़ार पे ज़्यादा put राइटर ऐड हुआ है, तो ग्यारह जीरो तीस तक आकर market रुक जाएगी कल और ग्यारह जीरो तीस के पास आकर आकर आपको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। और अगर सारा कुछ ठीक हो जाता है हम और इंडो चाइना रिलेशन अच्छे हो जाते हैं तो कल market का कैसा रहेगा ट्रेंड वो भी बता देते हैं कि जैसे कि आज ग्यारह तीन सौ सतारह पर बंद हुई है तो फिर market ग्यारह चार सौ पर खुलेगी, और अगर ग्यारह चार सौ पर खुली और ग्यारह चार सौ बारह के ऊपर सस्टेन हुई तो ऊपर के लेवल आपको पता ही है ग्यारह चार सौ छियालीस एक इम्पोर्टेंट लेवल है। जैसे ही ग्यारह चार सौ छियालीस खुलेगी तो शॉर्ट कवरिंग आएगी जो market को सीधा ग्यारह पाँच सौ अड़तालीस तक लेकर जाएगी। पर अगर आज की वाली कंडीशन रही तो market ग्यारह जीरो तीस का फाइनल टारगेट क्लियर नज़र आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये है nifty की चाल कल के लिए। तो अगला स्टॉक्स जो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है इंडस bank. इंडस bank भी फ्री फॉल गिर रहा है, वो 622 के नीचे भी ये चले गया और काफ़ी तेज़ गिरावट आ रही है, तो इसने भी नीचे की ओर ब्रेकआउट दिया है। तो इंडस bank के नीचे के टारगेट जो दिख रहे हैं वो है पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ उनचास, पाँच सौ चौबीस और फाइनल टारगेट है चार सौ चौहत्तर। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए। फ्रेंड्स एक बात और बता दें कि जो भी हम आपको स्टॉक्स बताते हैं तो उसको एक या दो रुपये के स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड किया कीजिए, क्योंकि जो भी बताया जाता है बड़े ही लेवल के अकॉर्डिंग बताया जाता है और ये जो भी हम बताते हैं एक एजुकेशनल पर्पस व्यू से बता रहे हैं और आपने अपना फैसला लेना है कि आपको ये ठीक लग रहा है या नहीं। अगर आपको ठीक लगे तभी परचेज़ कीजिए, नहीं तो अपनी मर्ज़ी से कोई भी stock आप लीजिए, और वरना हमारी राय है कि किसी अच्छे Financial adviser की सलाह लें। तो ये थी हमारा डिस्क्लेमर जो आपको देना बहुत ज़रूरी है। तो धन्यवाद दोस्तों, कल फिर मिलेंगे। Thank you.